Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. मैं राम कुमार कर्ण आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel the goal achiever में। जी हां फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता है ESIC UDC के प्रीलिम्स के रिजल्ट आउट हो चुके हैं और जिन लोगों का भी सिलेक्शन हुआ है उसको उन लोगों को मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं। और बहुत सारे बच्चे जनरल अवेयरनेस को लेकर काफ़ी चिंतित हैं, काफ़ी उनमें दिमाग में काफ़ी कन्फ्यूज़न चल रहा है, वो काफ़ी कंफ्यूज हैं कि कौन से, जैसा कि प्रीलिम्स के एग्जाम्स में स्टैटिक पोर्शन काफ़ी देखा गया था एग्जाम्स में, और यहाँ पे जनरल अवेयरनेस का वेटेज भी ज़्यादा है, 50 क्वेश्चंस 50 मार्क्स के हैं और आपको यहाँ पे मैक्सिमम स्कोर करना ही होगा। मिनिमम आपको टारगेट रखना होगा कि 40 प्लस हमको, मुझे आपको जनरल अवेयरनेस में स्कोर करना है। कैसे करेंगे उसके बारे में बात करेंगे कि आप कितने इजी वे में जनरल अवेयरनेस में आप स्कोर कर सकते हो विद इन 15 डेज, चूँकि आपके पास अब ज़्यादा टाइम नहीं बचा। अप्रैल थर्टी अप्रैल को, 30 अप्रैल को आपके इसके मेंस होने हैं, तो एक अच्छी STRATEGY को फॉलो कर कर आप इसमें 40 प्लस स्कोर कर सकते हो। दूसरी बात, ये करना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज यूडीसी में काफ़ी कम है, इसलिए मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का मेंस के लिए क्वालिफाई नहीं हुआ, प्रीलिम्स एग्जाम नहीं निकला, क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स काफ़ी लिमिटेड थे। ये भी आपको जाननी, अ, मतलब, अ, सोचनी होगी। अब बहुत सारे बच्चे डिमोटिवेट भी हैं, तो ऐसा नहीं करना है। नंबर ऑफ वैकेंसीज काफ़ी कम थी और कटअप काफ़ी हाई गया है। और दूसरी बात कि यूडीसी मेंस में आपको जो कटअप रहेगा मेंस का, उससे आपको कम से कम 30 मार्क्स ज़्यादा लाने की कोशिश करनी है, क्योंकि आपको 30 मार्क्स इससे अगर आपकी, अम, ज़्यादा रहती है तो उससे क्या होगा, आपके जो फाइनल सिलेक्शन के जो चांसेस हैं वो काफ़ी बढ़ जाएंगे। चूँकि होता है क्या है कि वो जब ESIC UDC mains में पिछले बार देखा गया था कि कटअप अगर 110 गई है कहीं की, जो फाइनल सिलेक्शन हुआ है वो 138 पे हुआ है, 139 पे हुआ है, तो आपको दिमाग में रखना है कि आपको मैक्सिमम स्कोर करना है। तो चलिए हम अब डिफरेंट वीडियोस के माध्यम से हर एक सेक्शन की बात करेंगे। I hope आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। चूंकि लिमिटेड रिसोर्सेज के कारण मैं आप लोगों के लिए काफ़ी कुछ नहीं कर पा रहा, लेकिन मैं जल्द ही आप लोगों के लिए, आप लोग अपना प्यार बनाए रखें और मुझे सपोर्ट करें, आपको मैं बहुत कुछ रिटर्न जरूर दूंगा। सबसे पहले बात करते हैं ESIC UDC के रिगार्डिंग के जनरल अवेयरनेस में जनरल अवेयरनेस की तैयारी करने के लिए सबसे पहले समझने की, आपको समझना होगा कि कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है जहां से maximum number of questions prelims में भी देखने को मिला था और प्रीवियस मेंस जो है जो 2019 में कंडक्ट करवाए गए थे उसमें भी मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस कौन से टॉपिक से आए थे। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आप, आपके पास लिमिटेड टाइम है, ओनली 15 डेज है, आपके पास टाइम नहीं है, 15 दिनों का समय है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप रिवर्स ऑर्डर में आप करंट अफेयर्स को प्रिपेयर करेंगे। रिवर्स ऑर्डर मीन्स कि आप सबसे पहले मार्च को कंप्लीट करेंगे, फिर फरवरी को कंप्लीट करेंगे, फिर जनवरी को कंप्लीट करेंगे। क्योंकि ESIC UDC prelims में भी जनरल अवेयरनेस पूछा गया था तो आपने करंट अफेयर्स काफ़ी हद तक पहले भी किया हुआ था, बस आपको रिवीजन करने की ज़रूरत है। करना कहाँ से मैं बताता हूँ, चूँकि लिमिटेड टाइम है हम लोगों को और जिससे काम चल जाएगा। आप अगर आपके पास स्टडी आईक्यू की बेस्ट 300 करंट अफेयर्स की वीडियोस है अवेलेबल, अगर आपके पास अवेलेबल है, अगर आप उसके सब्सक्राइब कर चुके हो, अगर आपने उसका सब्सक्रिप्शन लिया है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो आप जनरली यूट्यूब पे वगैरह पे भी खोजोगे और टेलीग्राम पे खोजोगे तो जनरली मिल जाता है। तो उसके लिए टेंशन नहीं लेना है, आप लोग खोज लो। अगर जो एफर्ट, जो अगर थोड़ा सा भी एफर्ट अगर आप लगाएंगे तो कहीं ना कहीं से अवेलेबल हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, ESIC UDC में गौरव गर्ग की बेस्ट 300 करंट अफेयर्स आती है और एक मंथ में चार सेक्शन, चार वीडियोस रहते हैं। आपको वो बहुत अच्छे से उनका actually way of talking, way of जो बताना है ना उनका वे, वो बहुत अच्छा है। आप डायरेक्ट उससे बहुत कुछ आप याद हो जाएगा आपको वीडियो देखकर ही। तो आपको क्या करना है, आपको उनके वीडियोस देखने हैं, जैन गौरव गर्ग के वीडियोस देखने हैं और उन वो जो वीडियोस देखोगे बेस्ट 300 का, वो ड्यूरिंग वीडियो, वीडियो के दौरान अगर जो भी वो स्टैटिक फैक्ट्स अगर बताते हैं, जैसे अगर उन्होंने कोई बात बोली जिसमें एक्सटर्नल अफेयर्स के रिगार्डिंग कोई बात आया तो वो बता देंगे कि minister of external affairs S Jaishankar हैं, या कोई वैक्सीन्स की बात आई कि कोवोवैक्स के रिगार्डिंग अगर करंट अफेयर्स पढ़ा जा रहा है तो ये किसके द्वारा बनाया गया है, तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाया गया है कोवोवैक्स। तो इससे रिलेटेड जो भी स्टैटिक फैक्ट्स आता है आप उसको भी नोट डाउन करेंगे उनके वीडियो के साथ। और आप क्या करेंगे, हर एक डे दिन में आपको दो वीडियोस का टारगेट बनाना है। जैसे आज अगर आपके 15 अप्रैल हो गए तो कल 16 से आपको टारगेट बनाना है। कल आपका मार्च का दो वीडियो आप कंप्लीट करेंगे बेस्ट 300 का पार्ट वन और पार्ट टू, और उसको दो से तीन बार आप उसको बार बार देखेंगे। और जिन्होंने सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है वो क्विज भी अगर आप चाहें तो वो दे सकते हैं, उनके ऐप में क्विज भी अवेलेबल है। और जिनका सब्सक्रिप्शन नहीं है तो वो क्या करें, वो कहीं से भी अगर वीडियो अवेलेबल हो जाती है तो आप क्या करें, उनको रिपीट कर कर के देखें। दो वीडियो एक दिन में आपको कंप्लीट करने हैं। उसके साथ साथ जो टॉपिक्स मैं दूंगा उसको भी आपको रोज एक टॉपिक को एकदम कंप्लीट करना है। तो आपको करना क्या है, आप सबसे पहले क्या करोगे कि 16 अप्रैल है तो 16 अप्रैल को आप मार्च का एक पार्ट वन और पार्ट टू कंप्लीट करोगे, क्विजेज बताओ बनाओगे, पहले 1.25 स्पीड में देखोगे, फिर 1.5 स्पीड में देखोगे, फिर 1.75 में देखोगे, लेकिन एक दिन में दोनों पार्ट कंप्लीट होनी चाहिए, कंठस्थ हो जाने चाहिए पूरे क्वेश्चंस दोनों पार्ट। उसके बाद फिर 17 अप्रैल को आप क्या करोगे, फिर मार्च के ही पार्ट थर्ड और पार्ट फोर्थ को कंप्लीट करोगे सेवनटीन्थ ऑफ़ अप्रैल को। आपको पार्ट थ्री और पार्ट फोर कंप्लीट करना है, फिर वही आपको दोहराना है one one point two five speed, one point five speed, आप इसको कंप्लीट कर लोगे, चारों सेक्शंस कंप्लीट हो जाएँगे। तो फिर एटीन को आपको मार्च को चारों पार्ट को रिवीजन करना है। फिर 19 क्या करोगे आप, 19 और 20 फरवरी कंप्लीट करोगे और 21 को फरवरी को पूरा रिवीजन कर लेना है। फिर 22 को क्या करना है, फिर 21 को आप फरवरी रिवीजन करोगे और फिर थोरोली मार्च को भी रिवीजन कर लेना। फिर 22 को आपको क्या करना है, आपको 22 और 23 तक में आपको जनवरी कंप्लीट करना है और 24 को आपको जनवरी को रिवाइज करना है और फिर फरवरी को भी रिवाइज करना है और मार्च को भी रिवाइज करना है। फिर 25 को उन्हीं बेस्ट 300 के तीनों मंथ्स को फिर से रिवीजन करना है, आप जितना हो सके। और बैंकिंग अवेयरनेस की स्पेशली वीडियो पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं, जो भी बैंकिंग के क्वेश्चंस आपको पूछे जाएँगे वो आपको बेस्ट 300 में मिल जाएँगे, उतना डीपली नहीं पूछा जाएगा। और कौन से सेक्शन से बैंकिंग अवेयरनेस आएगी वो भी मैं आप लोगों को बता दूँगा। तो पहले ये समझ लो आप ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक मैंने तो बता दिया कि सिक्सटीन सेवनटीन, फिर एटीन को रिवीजन करना है, फिर नाइनटीन ट्वेंटी फरवरी को कंप्लीट करना है, फिर ट्वेंटी वन को जनवरी फरवरी दोनों रिवीजन करना है, फिर ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री को आपको जनवरी कंप्लीट करना है, दो दो पार्ट करके, और ट्वेंटी फोर को आपको फिर रिवीजन करना है जनवरी और फरवरी को, फिर ट्वेंटी फाइव को जनवरी फरवरी मार्च आपको तीनों रिवीजन करना है, फिर 26 और फिर 26 को आप क्या करोगे, दिसंबर के कोशिश करना कि चारों पार्ट देख पाएं, या 26 को आप कंप्लीट कर लो या 27 को भी दिसंबर कंप्लीट कर लो, फिर 28 को दिसंबर जनवरी और 29 को दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, चार मंथ पे ज़्यादा फोकस करना है। मैक्सिमम क्वेश्चन फरवरी क्या और मार्च से देखने को मिलेंगे। और अप्रैल का जो रिसेंट दो वीक है पार्ट वन और पार्ट टू, आप उसको भी कंप्लीट करेंगे, बीच में किसी दिन समय निकालकर आपको वो भी कंप्लीट करना है। मैक्सिमम क्वेश्चंस जो हैं ये मार्च से पूछे जाएँगे और अप्रैल के फर्स्ट वीक से। बस आपको दो वीडियो पार्ट वन और पार्ट टू अवेलेबल अगर हो जाता है तो गौरव गर्ग के आप अप्रैल का भी देख लोगे। ट्वेंटी नाइन को आप अप्रैल का, सॉरी ट्वेंटी एट को अप्रैल वन और टू देख लोगे और फिर ट्वेंटी नाइन और ट्वेंटी एट को दिसंबर से लेकर आपको अप्रैल तक पूरे रिवीजन करने हैं। तो ये आपका, और उसके साथ साथ जो स्टैटिक फैक्ट सर लिखाएँगे उसको बार बार पढ़ना है। अब सबसे पहली बात ये तो हो गई जनरल अवेयरनेस की बात। अब दूसरी बात मैं आपको, अब दूसरी बात करूँ कि आपको कौन-कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो देखने हैं। आपको पूरा वीडियो देखिए, मैं सारा आप लोगों को बता रहा हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक से आपको कंप्लीट करने हैं। अब आपको स्टैटिक फैक्ट्स की अगर मैं बात करूँ तो आपको करना क्या है, सबसे पहले first in India, first in India की बात करनी है कि आपको फर्स्ट इन इंडिया आपको टॉपिक पढ़ने हैं कि पहला, पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी, पहली महिला राज्यपाल कौन थी। फर्स्ट इन इंडिया से रिलेटेड जो भी, चाहे पहला अंतरिक्ष यात्री पर जाने वाला व्यक्ति कौन था, ये सभी जितने भी क्वेश्चंस हैं आपको, ये आपको पढ़ने हैं। भारत में प्रथम महिला और भारत में प्रथम पुरुष से रिलेटेड आपको पढ़नी है। अगर आप वर्ल्ड वाइड पढ़ सको, विश्व में प्रथम, तो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है कि सर्वाधिक समय, सबसे अधिक समय अंतरिक्ष में रहने वाली महिला सुनीता विलियम्स, इससे रिलेटेड आपको पढ़ना है। फर्स्ट इन इंडिया से रिलेटेड आपको रोज इसको कवर करने हैं। डैम रिलेटेड क्वेश्चंस कवर करने हैं कि कौन से डैम कौन से रिवर पे आपको सिचुएटेड है, डिफरेंट स्टेट्स के कौन से सौरो हैं, मतलब शोक जिसे कहते हैं, जैसे बिहार का शोक कोसी नदी को कहते हैं, उसी तरह सोरो ऑफ डिफरेंट स्टेट्स आपको कंप्लीट करना है। फिर कैपिटल एंड करेंसी आपको कंप्लीट करनी है। जो भी हाईलाइटेड देश हैं अभी उसको, जैसे आप रसिया कर लोगे, यूक्रेन कर लोगे, अमेरिका कर लोगे, चाइना कर लोगे, जापान कर लोगे, ईरान, इराक आप कर लोगे, श्रीलंका कर लोगे, श्रीलंका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये बांग्लादेश कर लोगे और इंडिया का तो पता ही है, ये सब आप कर लोगे जो हाईलाइटेड आपके देश हैं। सिटी नोन एज, किस शहर को किस नाम से जाना जाता है, ये भी आप इसको पढ़ोगे, इस टॉपिक को कंप्लीट करोगे, आप नोट डाउन करो। वेन्यू ऑफ डिफरेंट गेम्स, जो भी गेम्स अभी हाल फिलहाल में हुए हैं, चाहे वो विंटर ओलंपिक हो, चाहे ओलंपिक गेम्स हो, चाहे पैरा ओलंपिक हो, ये सभी टॉपिक्स को आप कवर करेंगे। वेन्यू ऑफ डिफरेंट मीटिंग्स, जो भी डिफरेंट मीटिंग्स हुई हैं अभी हाल में, उनके वेन्यू को आप कवर करेंगे। सभी वेन्यू ऑफ डिफरेंट मीटिंग्स के टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। मैं आप लोगों को पहले बता रहा हूं कि आप नोट डाउन जरूर करें। हेडक्वार्टर ऑफ बैंक से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं वो आप कंप्लीट कीजिए कि डिफरेंट बैंक्स के हेडक्वार्टर कहाँ हैं और टैगलाइन का क्या है। हेडक्वार्टर ऑफ डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन, जो भी डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके हेडक्वार्टर कहाँ हैं, वो भी टॉपिक आपको कवर करने हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उनसे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उनका थीम क्या था। तो आपको रिसेंट में जो अप, आपको क्या करना है, अप्रैल के एग्जाम्स हो रहे हैं तो अप्रैल, मार्च और फरवरी, तीन महीने के आपको इंपॉर्टेंट डेट्स जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो सब कवर करना है। जैसे मैं क्या बोलते हैं, वुमेंस डे मनाया गया था एट मार्च को, वो कवर करना है, उससे रिलेटेड थीम क्या थी, और मई का भी कवर करने की कोशिश करें, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्स में क्या किया जाता है, अगले मंथ का आपको इंपॉर्टेंट डेट से क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, तो आप मई का भी कोशिश करें कि कवर कर लें। और आपको क्या करना है, ईएसआई, यानी कि आपको ईएसआई जो ऑर्गेनाइजेशन जिसका आप एग्जाम देने जा रहे हो उससे जो रिलेटेड कोविड से रिलेटेड जो जो वो स्कीम लेके आया, तो आप जो है वो उससे रिलेटेड करंट अफेयर्स के जो क्वेश्चंस होंगे वो आप इसको कवर कर लोगे। उनके वेबसाइट पे जाओगे तो भी उससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस आपको कवर हो जाएंगे, बहुत सारे अपडेट आपको मिल जाएंगे। अब इंश्योरेंस सेक्टर के स्टैटिक क्वेश्चंस अगर आप कवर कर पाओ, आप गूगल पे सिंपली सर्च करना static questions related to insurance sector, तो जो बेसिक क्वेश्चंस है इंश्योरेंस सेक्टर के उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। ये टॉपिक आपको कवर करना है।
CM, governor, cabinet ministers, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम्स के लिए, तो ये टॉपिक्स भी आपको कवर करने हैं। इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल जो इंडिया के हिस्ट्री से आते हैं, इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल कौन-कौन से रहे हैं और उनका कौन-कौन सा वर्क काफ़ी हाईलाइटेड रहा, तो वो आपको करना है। जैसे एक क्वेश्चन अगर मैं पूछूँ कि कौन सा गवर्नर जनरल था जिसने बंगाल को वेस्ट बंगाल और ईस्ट बंगाल में डिवाइड किया, तो इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं आपको पढ़ने हैं। फिर PM and president of different countries आपको पढ़ने हैं, उसी कंट्रीज़ का आपको पढ़ना है जो हाल में आपको न्यू अपॉइंट हुए हैं, उनके एकदम डेफिनेटली आप याद कर लोगे। जैसे पाकिस्तान का भी नया पीएम बदला है तो वो तो डेफिनेटली याद कर लोगे। और भी जो भी जैसे कोई भी कंट्री की अगर कोई बनी है न्यू आपको कोई प्राइम मिनिस्टर बनी है या प्रेसिडेंट बनी है, ठीक है, आपको उसके क्वेश्चंस आपको आने चाहिए, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये कवर कर लोगे, ठीक है। Next, Dada Phalke award related question, film और टेलीविजन से जो भी रिलेटेड क्वेश्चंस हैं उनको आप कवर कर लोगे, ठीक है। और स्टेट से रिलेटेड लार्जेस्ट स्टेट वगैरह जो है, और पिछले चार मंथ में जो भी बुक्स न्यूज़ में रहे हैं, इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड क्वेश्चंस आप इसको एकदम डेफिनेटली लर्न कर लोगे। गौरव गर्ग के क्वेश्चन अगर आप सेशन देखोगे तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएँगे। मैं उनका प्रचार नहीं कर रहा, मैं बता दे रहा हूँ, मैंने कोई उनका प्रचार नहीं कर रहा। कम समय में अच्छा स्कोर करने के लिए वो बहुत बेहतरीन है। Questions related to Bharat Ratna, Padmashri और पद्म भूषण, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस को आप कवर करेंगे। वर्ल्ड कप से रिलेटेड क्वेश्चंस पढ़ लेंगे, चाहे वो फीफा वर्ल्ड कप हो, विंटर गेम्स हो जो अभी बीजिंग में हुआ, समर ओलंपिक्स हो, एंड ऑल गेम्स रिलेटेड, जो भी गेम्स से रिलेटेड कप हैं जो हाल में हुए हैं वो भी आप एग्जाम में के लिए आप प्रिपेयर कर लोगे। और कौन से ट्रॉफी जो है किस गेम से रिलेटेड है, संतोष ट्रॉफी किस गेम से रिलेटेड है, इस तरह के क्वेश्चंस भी आप कवर करो, ठीक है। और कुछ इंश्योरेंस के इंपॉर्टेंट एब्रीविएशंस याद कर लो जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ठीक है। योजना, जो भी योजना अभी गवर्नमेंट चला रही है, जो भी हाईलाइटेड योजना है और कितना अलॉटेड मनी दिया गया है वो आप पढ़ लो। और मेरे ख्याल से आप बजट ज़रूर पढ़ना, बजट से क्वेश्चंस डेफिनेटली एक ना एक क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। और कौन सा टाइटल किनको दिया गया था, जैसे महात्मा का टाइटल महात्मा गांधी जी को किसने दिया, वो सब आप एक बार थोरोली देख लोगे कोई भी बुक से, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। अब हिस्ट्री से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो आपको इंपॉर्टेंट डेट्स याद रखने हैं, ठीक है, कि कौन-कौन से बैटल कौन-कौन से डेट्स में हुए थे और किनके किनके बीच लड़ा गया था। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, आप इसको कवर कर लोगे। जैसे कुछ मैं आपको बता देता हूँ, मैं इसके लिए सेपरेट वीडियोज़ भी लेके आऊँगा कि भारत मतलब इंडियन हिस्ट्री में कुछ प्रमुख युद्ध हुए, जैसे तराई का युद्ध ठीक है, तराइन का प्रथम युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध, ये किनके किनके बीच लड़ा गया और किसमें किसकी जीत हुई, पानीपत का युद्ध, ठीक है, हल्दी घाटी का युद्ध, पलासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध, ये सब आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो कलिंग की लड़ाई, ये सभी आपको इम्पोर्टेंट है। चौसा का युद्ध, ये सभी आप लोग थोड़ा सा पढ़ लेंगे कि आपको तराई का युद्ध किसके हुआ, प्लासी के युद्ध, हल्दी घाटी का युद्ध किसके किसके बीच हुआ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये आपकी बात हो गई इंपॉर्टेंट बैटल के बारे में। डांस फॉर्म आप पढ़ोगे, different dance form of different states आप पढ़ोगे, भरतनाट्यम किस स्टेट का है और कुछ स्टेट के जो फोक डांस है वो भी आप लर्न कर लो। प्लेयर्स एंड एसोसिएटेड गेम्स, कौन से प्लेयर किस गेम से एसोसिएटेड है, जो हालिया खबर में रहे हो उन्हीं उसी को आपको पढ़ना है, ठीक है। पॉलिटी और आर्टिकल रिलेटेड क्वेश्चंस आपको पढ़ने हैं कि कौन से आर्टिकल किस चीज़ को बतलाते हैं, उसको आपको पढ़ना है कि कौन कौन से आर्टिकल से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हो, ठीक है। मूल अधिकार हैं, कौन से अनुच्छेद में आते हैं, ये सब आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान देना है। आपको कुछ टॉपिक्स पढ़ने हैं, संसद को पढ़ना है एक बार थोरोली पढ़ लोगे, राज्यसभा को पढ़ना है एक बार पढ़ लोगे, प्रधानमंत्री के बारे में पढ़ना है पढ़ लोगे, राष्ट्रपति के बारे में पढ़ना है वो पढ़ लोगे कि राष्ट्रपति फर्स्ट सिटीजन होते हैं, कम से कम उनकी आयु 35 वर्ष की होनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरह के जो भी क्वेश्चंस हैं वो आपको पढ़ना है कि कैसे उनका महाभियोग किया जाता है, किस अनुच्छेद के का के साथ, और भी जो जो इम्पोर्टेंट हैं वो आपको पढ़ना है राष्ट्रपति से रिलेटेड। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको पढ़ने हैं, कवर करने हैं, ठीक है। तो ये बहुत सारा इंपॉर्टेंट है। अभी आपको इंपॉर्टेंट करना क्या है, आपको इंपॉर्टेंट पढ़ना है यूक्रेन से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपको देखने हैं, ये भी आप एकदम ध्यान में रखोगे। और जो भी कुछ इंपॉर्टेंट आपके योजना चले हैं, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ठीक है, कब इंट्रोड्यूस किया गया था 2020 में, इससे रिलेटेड मिशन वात्सल्य योजना जो कि मुंबई का है, पोषण टू लॉन्च किया गया है, मिशन शक्ति लॉन्च की गई है, किसके द्वारा की गई है, किसके वेलफेयर के लिए की गई है, ये सभी टॉपिक्स आपको कम मतलब कंप्लीट कर रहे हैं। आप एम्बेसडर याद रखोगे यूक्रेन का, और भी डिफरेंट जो रिसेंट अपॉइंट हुए हैं उनका आपको अपॉइंटमेंट आपको याद रखना है। यूक्रेन से रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन आप डेफिनेटली याद रखना कि पार्लियामेंट ऑफ यूक्रेन को क्या कहते हैं, वार्खनोवा राडा कहा जाता है, ठीक है। और वहाँ पे लॉन्गेस्ट रिवर क्या है, नाइपर रिवर है शायद। Capital of Ukraine, currency of Ukraine Kyiv हो गया कैपिटल, और हर्वेनिया हो गई करेंसी। तो यूक्रेन में एम्बेसडर पार्थ सतपाठी हैं, ये सभी आपको याद रखना है, ठीक है। और अभी एफ ए टी एफ में किसको शामिल किया गया है लिस्ट में, वो याद रखना है। हेड क्वार्टर कहाँ है एफएटीएफ का, तो पेरिस है। ये सभी याद रखने हैं, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो मैंने आपको बताया। और जो भी न्यू अपॉइंट पीएम है वो याद रखना है, प्रेसिडेंट है वो याद रखना है, ठीक है। फाइट्स जैसे डेजर्ट वॉरियर किसके किसके बीच होता है, तो इंडिया और इजिप्ट के बीच हाल ही में हुआ, तो ये याद रखना है। एयर इंडिया के चेयरमैन कौन है जो न्यूली अपॉइंट है, एन चंद्रशेखरन। तो ये सभी टॉपिक्स आपको डेफिनेटली कवर कर देने हैं। और मैं एक बार दोहरा देता हूँ आपको स्टैटिक के topics. First in India, dam related question, sorrow of different states यानी कि शोक, जैसे बिहार का शोक कोसी नदी है, capital and currency, city known as, किस सिटी को किस शहर को किस नाम से जाना जाता है, venue of different games, different games जो भी हुए हैं, चाहे वो चाहे अभी हाल ही में विंटर ओलंपिक हुआ हो, चाहे फीफा वर्ल्ड कप हुआ हो, समर ओलंपिक्स हुआ हो, जो भी हुआ है उससे रिलेटेड आपको वेन्यू याद रखने हैं। और venue of different meetings, BRICS का मीटिंग्स कैसे हुआ, उसको आ, क्या उसको लीड कौन कर रहा था, तो इस तरह के क्वेश्चंस याद रखने हैं। हेड क्वार्टर ऑफ बैंक याद रखना है, head quarter of different organisations याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स याद रखने हैं। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप थीम याद रखो। Questions related to ESI, ESI के वेबसाइट पे जाओगे आप, इससे रिलेटेड जो भी योजनाएं निकली हैं उनको याद रखना है, इनका इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था वो याद रखना है, कुछ एब्रीविएशंस इंश्योरेंस सेक्टर से जो इंपॉर्टेंट है वो याद रखना है। स्टैटिक क्वेश्चंस आपको इंश्योरेंस सेक्टर से रिलेटेड याद रखने हैं। सीएम, गवर्नर, कैबिनेट मिनिस्टर्स याद रखना है। इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल और उनका वर्क क्या था, पॉलिसी क्या थी, वो याद रखना है। PM and president of different countries याद रखनी है। और टेलीविजन से रिलेटेड दादा फाल्के अवार्ड किसको मिला इस बार, और जो फिल्म और टेलीविजन से जो भी रिलेटेड अवार्ड हैं और उनका वेन्यू कहाँ था और कहाँ वो किया गया, आयोजित किया गया, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस याद रखने हैं। स्टेट से रिलेटेड कुछ अगर कोई अपडेट हो तो वो याद रखना है। न्यू बुक्स याद रखने जो विगत तीन से चार महीनों के अंदर अगर कोई पब्लिश किया गया हो तो वो आपको और उसके ऑथर्स याद रखने हैं। और भारत रत्न और पद्मश्री और पद्म भूषण से रिलेटेड जो हाईलाइटेड क्वेश्चंस हैं उतना उतने सारे आदमी का याद रखना जरूरी नहीं है, कुछ इंपॉर्टेंट जो आपके क्वेश्चंस हैं वो याद रखने हैं। और world cup, FIFA, winter games, summer Olympics, all games related cup आपको याद रखने हैं। एब्रीविएशन आपको इंश्योरेंस सेक्टर से जो भी एब्रीविएशन है वो याद रखना है। योजना और अलॉटेड मनी याद रखने हैं। और कौन किसने किसको क्या टाइटल दिया था, जैसे महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा था वो याद रखना है। इंपॉर्टेंट डेट्स याद रखने हैं और ईयर ऑफ बैटल याद रखना है कि कौन कौन से मुख्य प्रसिद्ध युद्ध थे जो किनके किनके बीच हुआ वो याद रखना है। डांस फॉर्म याद रखने हैं, प्लेयर्स और एसोसिएटेड गेम्स याद रखने हैं और पॉलिटी और आर्टिकल रिलेटेड क्वेश्चंस याद रखने हैं। और करंट अफेयर्स आपको रिवर्स ऑर्डर में करना है और उससे रिलेटेड जो भी आपको करंट अफेयर्स में स्टैटिक क्वेश्चंस करवाए जाएँगे, आप उसको कवर करोगे। और मैंने कुल सत्रह टॉपिक्स बताए हैं। जो इम्पोर्टेंट हैं और आपके पास पंद्रह दिन हैं, उन सभी टॉपिक्स को, जैसे आप अगर मार्च का रिवर्स ऑर्डर में अगर मार्च का फ़र्स्ट टू पहला और दूसरा पार्ट जनरल करंट अफेयर्स कर रहे हो अगर गौरव गर्ग का तो उसके बाद आप फिर उस दिन फ़र्स्ट इन इंडिया पूरा कवर या करोगे, फिर सेकेंड दिन डैम रिलेटेड क्वेश्चन याद करोगे, फिर थर्ड दिन सौरव ऑफ़ डिफरेंट स्टेट्स याद करना है, फिर फोर्थ कैपिटल करेंसी चौथे दिन, पाँचवें दिन सिटी नोन एज और छठे दिन वेन्यू ऑफ़ डिफरेंट गेम्स याद करने हैं। तो इस तरह से आपको कंप्लीट करना है और फिर लगातार बीच बीच में आपको रिवीजन करते रहना होगा। और आई होप आपको और इससे इसी इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन जो हैं प्रीवियस मेंस में पूछे गए थे ESIC UDC में। मैं काफ़ी छांट कर आप लोगों के पास लेके आया। अगर आप ये सभी टॉपिक्स कवर कर लोगे और ज़्यादा हाइपर नहीं होना है, पंद्रह दिनों को यूटिलाइज करना है, आप दो से तीन घंटा बस दो जनरल अवेयरनेस को दो घंटे, मैं तो बस दो घंटे कहूँगा, एक घंटे <clears throat> एक घंटे में आप वीडियो देखो तीस मिनट का चाहे या जितना का भी मिनट का वीडियो हो, आप उसको कवर करो बार बार करो, फिर सोने वक्त करो तो आपको जो सूटेबल बुझाए वो करो। और कम समय के लिए बेस्ट थ्री हंड्रेड सबसे ज़्यादा बेस्ट है और लिमिटेड क्वेश्चंस मिलते हैं और मैक्सिमम इन ESIC के एग्जाम्स के लिए वो सफिशियंट है। मोर देन सफिशियंट है, मैं तो यही कहूँगा, आप उसको करो और जो मैंने टॉपिक्स बताए उसको कवर करो। आई होप आप अगर ये कवर कर लोगे तो आपको स्कोर डेफिनेटली 40 प्लस आएगा। और मैं कोशिश करता हूँ कि डिफरेंट जो स्टैटिक पोर्शंस हैं, मैं रोज़ कम से कम एक वीडियो आपके लिए डाल पाऊँ, ताकि पंद्रह दिन में पंद्रह से सत्रह टॉपिक्स आपके कवर हो जाएँ। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको वीडियो कैसा लगा और मैं जल्द ही आपको रीजनिंग के और मैथ्स के क्या आपको स्ट्रेटजी रहनी चाहिए वो भी मैं बताऊंगा और आपके इंग्लिश के क्या आप कैसे स्कोर कर पाओगे वो भी मैं आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। Thank you for watching, keep watching our videos.